महिला पर्यवेक्षक की जो तैयारी कर रहे हैं उसके लिए खास वीडियो लेकर आया हूँ। टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे, जो कि टोटल 14 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे। जो लोग महिला पर्यवेक्षक की तैयारी कर रहे हैं, जो सिलेबस के अनुसार हम आपको पढ़ा रहे हैं, जिसमें टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 से यहीं से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टोटल अगर आप लोग 14 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पढ़ लेते हैं तो संभव मैं आपको गारंटी देता हूं कि आपका 2 से 3 नंबर कहीं नहीं जाने वाला है ना। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। चैनल पर पहली बार आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा ऐसी डेली क्लास करने के लिए। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन देखेंगे, टोटल 14 MCQ प्रश्न देखेंगे। इसके बाद हम आपको बेसिक कॉन्सेप्ट समझाएंगे कि टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 होता क्या है, है ना। तो सबसे पहले क्वेश्चन है कि छत्तीसगढ़ में टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 को राज्यपाल द्वारा कब स्वीकृति प्रदान की गई? तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर आपका पहला का बी होगा, 26 सितंबर 2005 को। इसका आंसर बिल्कुल बी होगा, 26 सितंबर 2005 को, है ना। चलिए देख लेते हैं, ये बिल्कुल आंसर सही है। उसी प्रकार सेकंड क्वेश्चन है आपका, छत्तीसगढ़ में टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 संपूर्ण छत्तीसगढ़ में कब लागू किया गया? ये महिला पर्यवेक्षक के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो है। टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 से संबंधित 14 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे। इसके बाद हम लास्ट में आपको बेसिक कॉन्सेप्ट समझाएंगे कि टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम होता क्या है, कितने धाराएं हैं और क्यों लागू किया जाता है। क्योंकि यहाँ से जो वीडियो लग रहा है ना आपका, बिल्कुल 2 से 3 नंबर ऐसे ही एग्जाम में देखने को मिलने वाली है। ठीक है, पहली बार आए हैं तो वीडियो को एक बार सब्सक्राइब लाइक कर लीजिएगा ऐसी लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए, है ना। तो इसका आंसर आपका होगा 30 सितंबर 2005। ठीक है, इस अधिनियम के किस धारा में, है ना, ऐसा कौन सा अधिनियम है जिसमें टोनही को परिभाषित किया गया है? तो आप सभी कहेंगे धारा 2 में टोनही को परिभाषित किया गया है। कौन सी धारा में? टोनही, है ना, तो ये आपका होगा। चलिए देखते हैं अब इसका चौथा क्वेश्चन कहता है कि इसमें छत्तीसगढ़ में टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 के अंतर्गत यदि कोई व्यक्ति किसी माध्यम से टोनही के रूप में किसी व्यक्ति की पहचान करता है तो उस व्यक्ति को कितने वर्ष का कारावास दिए जाने का प्रावधान है? तो आप सभी का आंसर बिल्कुल बी होगा, 3 वर्ष का कठोर कारावास। एक बार फिर से पढ़ते हैं कि छत्तीसगढ़ में जो टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 है, इनके अंतर्गत यदि कोई व्यक्ति किसी भी माध्यम से टोनही के रूप में किसी की पहचान करता है तो उस व्यक्ति को कितने वर्ष की कारावास होगी? 3 वर्ष की कारावास होगी, है ना। तो चलिए पांचवा क्वेश्चन है आपका, छत्तीसगढ़ में टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 के अंतर्गत किए गए सभी अपराध होंगे। तो आपका आंसर ए होगा संज्ञेय और अजमानतीय। ठीक है, चलिए अब छठवां प्रश्न कहता है कि छत्तीसगढ़ में टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 के अंतर्गत समस्त अपराध विचारणीय होंगे। तो इसका आंसर ए होगा प्रथम श्रेणी न्यायिक दंडाधिकारी द्वारा, है ना। अब सातवां का आंसर कौन सा होगा? तो सातवां प्रश्न कहता है कि छत्तीसगढ़ में टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 के अंतर्गत नियम बनाने की शक्ति है। तो आंसर ए होगा राज्य सरकार को यह नियम बनाने की शक्ति है कि टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 के अंतर्गत यह आपको नियम बनता है। अब आठवां क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 में कुल कितने धाराएं हैं? तो आप सभी कहेंगे टोटल आठवां का प्रश्न हो जाएगा 16। कुल कितने धाराएं हैं? 16 धाराएं हैं। हम आपको वीडियो के लास्ट में जरूर बताएंगे ये धाराएं कितनी हैं, क्यों लागू किया गया है और ये किसे टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 किसे कहते हैं। ठीक है, वीडियो को लास्ट तक देख के जरूर जाइएगा। जो लोग महिला पर्यवेक्षक की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए महत्वपूर्ण वीडियो है। अब नौवां क्वेश्चन है कि छत्तीसगढ़ में टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 के अंतर्गत यदि कोई व्यक्ति टोनही होने का दावा करता है तो उसे कितने वर्ष का कारावास होगा? तो मात्र आपको 3 वर्ष का कठोर कारावास होगा। अब दसवां प्रश्न है कि छत्तीसगढ़ में टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 के अंतर्गत यदि कोई व्यक्ति किसी को टोनही कहकर उसे प्रताड़ित करता है तो उसे कितने वर्ष को कारावास होगा? ये बार बार एग्जाम में घुमा फिरा कर यही क्वेश्चन पूछ रहा है। तो इसका आंसर आपका आ जाएगा 5 वर्ष। देखिए कैसे क्वेश्चन पूछा है घुमाकर। यदि कोई व्यक्ति किसी को यह कह दे कि ये इसी द्वारा प्रताड़ित करता है तो कितने वर्ष का कारावास हो सकता है? 5 वर्ष का हो सकता है। देखिए दो टॉपिक आपको बताया, पहले वो 3 वर्ष का था, ये अभी उसको 5 वर्ष है, है ना। जो प्रश्न है उसको बेसिक से समझिएगा, ठीक है। अब 11वां प्रश्न है कि यहाँ पर छत्तीसगढ़ में टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 के अंतर्गत यदि कोई व्यक्ति ओझा होने का दावा करता है, ओझा का मतलब आप समझ रहे हैं ना, ओझा किसे कहते हैं, मैं आपको डिटेल से बताने वाला हूं, है ना। ओझा क्या होता है यहाँ पर नीचे आपको बताऊंगा, इसको मैं एक्सप्लेन करके बताऊंगा, ठीक है। ओझा होने का दावा करता है, इसे कितने वर्ष का कारावास, कारावास हो सकता है? तो ग्यारहवां का आंसर भी होगा 5 वर्ष का कारावास हो सकता है, ठीक है। तो देखिए जो ओझा होता है, है ना, तो एक बार समझिएगा ओझा क्या होता है, आपको मैं बताने वाला हूँ लास्ट में ना वीडियो में, है ना, देखते रहिएगा। तो बारहवां का क्वेश्चन कहता है कि छत्तीसगढ़ में टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 के अंतर्गत बनाए गए किसी नियम के अधीन किसी अधिकारी या प्राधिकारी द्वारा निर्णय अथवा पारित आदेश के विरुद्ध कोई वाद है, उसका आंसर आपका होगा बारहवां का ए, सिविल न्याय ग्रहण नहीं करेगा। ठीक है, इसका आंसर ए होगा। ठीक है, ऐसी लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कीजिएगा। महिला पर्यवेक्षक की तैयारी करने वाले विद्यार्थी। अब देखेंगे तेरहवां प्रश्न क्या कहता है। तो तेरहवां प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 के किस धारा में ऐसा कौन सा धारा है जिसमें पीड़िता को मुआवजा देने का प्रावधान है? तो इसका आंसर बी होगा, धारा तेरह। ठीक है, चौदह क्वेश्चन देखते हैं। लास्ट क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है कि छत्तीसगढ़ में टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 के अंतर्गत हानि में शामिल है। तो इसका आंसर ए होगा, शारीरिक व मानसिक नुकसान। याद रखना ये टॉपिक क्या कह रहा है, हानि में शामिल है तो आर्थिक नुकसान हो सकता है, प्रतिष्ठा को नुकसान, बिल्कुल सही है, तो इसका आंसर डी होगा। अब चलिए हम आपको बता रहे हैं कि इसका पोस्ट के लिए आपको माफ़ी चाहूँगा, इसको एक बार ज़रूर देखिएगा। देखिए नोट हम हमने लिख चुके हैं कि इस पोस्ट में हमने टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को लिया है। अगर किसी पोस्ट में किसी प्रकार की त्रुटि मिलती है या तु, तो तुरंत हमसे संपर्क करें या त्रुटि की जल्द से जल्द सुधारने का हम प्रयास किए जाएंगे। ठीक है, मतलब अगर कोई भी हमारे से कर कोई भी अगर क्वेश्चन में अगर त्रुटि वगैरह हो गया होगा तो एक बार हम सुधारने का प्रयास करेंगे। ठीक है, चलिए जैसे कि आप सभी को मैंने कहा था कि जो टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 है उससे संबंधित आपको टॉपिक बताने वाला हूं। तो देखिए आज हम इस पोस्ट में छत्तीसगढ़ महिला पर्यवेक्षक परीक्षा से संबंधित एक महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में जानकारी दे दे दिए हैं, जिसमें इस टॉपिक का नाम है टोनही प्रताड़ना अधिनियम 2005। जैसा कि आप सभी को पता है कि जो पुराने ज़माने की जो सोच थी, हम लोग भले ही आगे बढ़ गए हैं पर जो हम पिछड़ा समुदाय हैं, जो गाँव के क्षेत्र में निवास करते हैं, वह पर महिलाओं को प्रताड़ित किया जाता है या उन पर एक आरोप लगाया जाता है कि वह टोनही है। ये टॉपिक हम लेकर आए हैं, तो इसको एक बार समझ लीजिएगा कि होता क्या है, है ना। तो हम इसकी परिभाषा भी आपको बताएंगे। तो टोनही का मतलब कि वह काला जादू करती है। ठीक है, टोनही का मतलब होता है काला जादू करती है या जादू टोना करती है, जिसके माध्यम से यह लोगों ने अपने वास में कर लेती है और आर्थिक या सामाजिक प्रकार का नुकसान पहुंचाती है। लोग उन्हें टोनही कहकर प्रताड़ित करते हैं थे। किसी का बाल काट लिया जाता था तो किसी के पेड़ से लटका कर मर दिया जाता था। इसी प्रकार कुरीतियों को दूर करने के उद्देश्य से छत्तीसगढ़ सरकार ने एक अधिनियम पारित किया गया है। कौन से अधिनियम पारित किया गया है? याद रखना, टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 के नाम से जाना जाता है। इस टॉपिक को याद रखना काफ़ी महत्वपूर्ण है। और इस अधिनियम को सर छत्तीसगढ़ सरकार ने 30 सितंबर 2005 से पूरे छत्तीसगढ़ में लागू कर दिया गया है। अगर आपके एग्जाम में पूछ लिया जाए कि यह अधिनियम कब लागू किया गया छत्तीसगढ़ में, तो आप बताएंगे 30 सितंबर 2005 से पूरे छत्तीसगढ़ में लागू कर दिया गया है। अब इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। डेफिनेशन का मतलब होता है परिभाषा। तो टोनही की परिभाषा है, इससे अभिप्रेत है कि व्यक्ति जिसे किसी भी व्यक्ति अथवा व्यक्तियों द्वारा उपदर्शित यानी कि इंडिकेटेड किया जाए कि वह किसी अन्य व्यक्ति अथवा अथवा समाज अथवा पशु अथवा जीवित वस्तुओं को काला जादू, बुरी नज़र या किसी अन्य रीति से हानि पहुंचाएगा अथवा हानि पहुंचाने की शक्ति रखता है अथवा इस तरह हानि पहुंचाने का आशा रखता है, चाहे वह डायन, टोनहा अथवा किसी नाम से जाना जाता है। ठीक है, यही आपका डेफिनेशन है। तो वीडियो आपको कैसा लगा आप लोग कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, देखिए इस अधिनियम से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण हमने आपको वीडियो बताए हैं, महिला पर्यवेक्षक 2021 की दृष्टि से उपयोगी सिद्ध हो सकते हैं। तो चलिए इस अधिनियम से संबंधित प्रश्न आपको कराए हैं। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएगा। ऐसी और भी वीडियो अगर आपको चाहिए तो वीडियो के नीचे जल्दी से कमेंट कीजिएगा कि आप नेक्स्ट पार्ट लेकर आएँ, और वीडियो को जितना हो सके वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर।